गाइस गाइस हम लोग सॉल्व कर रहे हैं यूपी पीजीटी 2016 का केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर। अब ये जो 2016 का क्वेश्चन पेपर है, इसमें हम ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक एंड फिजिकल के कुछ क्वेश्चंस कर चुके हैं। फिजिकल के जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं वो हम अब करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि pH of an aqueous solution of one into ten to the power minus eight M H C L, इसकी जो पीएच है वो बतानी है कितनी होगी। क्या दिया हुआ है, ten to the power minus eight M H C L है। अब हम जनरल फॉर्मूला रख देते हैं, pH is equal to minus log H plus ion की कंसंट्रेशन। यही रखते हैं ना, जब पीएच निकालते हैं, जब हम पीएच निकालते हैं तो हम फॉर्मूला रखते हैं minus log and concentration of H plus ion. अगर आप डायरेक्टली इसको इसमें पुट कर दोगे तो इसकी जो पीएच है वो लगभग आएगी कितना, अगर यहाँ पर माइनस एट रखते हो और इसको निकालते हो तो इसकी पीएच आएगी लगभग एट। लेकिन क्या किसी एसिड की यानी कि HCl की वो भी पीएच एट हो सकती है? जनरली बोला जाता है कि जो पीएच होती है किसी भी एसिड की वो सेवन से कम होती है, जो पीएच स्केल होता है उस पर, और जो बेस की होती है वो सेवन से ज्यादा होती है, सेवन टू फोर्टीन के बीच में होती है, और जो एसिड होते हैं उनकी जीरो से सेवन के बीच में होती है, और जो सेवन पर होते हैं वो न्यूट्रल होते हैं। तो क्या आप सोच सकते हो कि इसकी पीएच जो है वो सेवन से ज्यादा यानी कि एट पहुंच जाएगी? नहीं पहुंचेगी। तो यहाँ पर ये हम डायरेक्टली नहीं रख सकते। एक्चुअली होता क्या है, जैसे कोई भी अगर हमने एसिड लिया है, जैसे कि हमने HCl लिया है, तो ये जो है डाइल्यूटेड फॉर्म में होगा, प्योरली ऐसे तो होगा नहीं, कॉन्सेंट्रेटेड है, एक्वस सॉल्यूशन है तो डाइल्यूटेड यानी कि वाटर भी होंगे उसमें, यानी वाटर के H plus ion भी मौजूद होंगे उस सॉल्यूशन में। अब जो वाटर के H plus ion होंगे उनको हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, उनको हम उसमें लिखेंगे, यानी कि जो H plus total यानी हाइड्रोजन आयन की जो टोटल कंसंट्रेशन होगी उसमें HCl के तो H plus होंगे होंगे, लेकिन उसके अलावा जो वाटर है उसके H plus भी जरूर होंगे। तो इसमें हम दोनों के H plus को काउंट करते हैं, दोनों के H plus को लेते हैं। यानी अगर हम H plus ion की टोटल कंसंट्रेशन निकालें तो ये होगा H plus ion of acid यानी HCl and H plus ion of यानी वाटर, जो भी वाटर से आए हुए होंगे। अब यहाँ पर H total में यानी कि H plus ion यानी कि इतने ten to the power minus eight होंगे वो तो हमें पता है, यानी ten to the power minus eight हो गया। लेकिन जब हम H plus of water की बात करें तो हमें पता है कि जब हम आयोनाइजेशन देखते हैं H2O का तो H plus and OH minus ये इक्वल टू होता है ten to the power minus fourteen, और अगर इसकी बात करें तो H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन होती है ten to the power minus seven, ऐसे ही OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन भी होती है ten to the power minus seven. तो यहाँ पर हम लिख लेंगे ten to the power minus seven.
ठीक है, इसके केस में। अब यहाँ पर क्या है, हम कॉमन ले लेते हैं। कॉमन में ten to the power minus seven छोटा लग रहा है तो इसको कॉमन ले लेते हैं यहाँ पर। तो ये आएगा यहाँ पर 0.1, यहाँ पर ये हो जाएगा 0.1 और प्लस इसकी जगह पर 1 आ जाएगा, कॉमन लेंगे तो। अब ये क्या होगा यहाँ पर, यानी कि टेन माइनस सेवन और ये हो जाएगा 1.1। ये आ गई हमारी H plus total. अब हम इसको क्या करेंगे, जो फॉर्मूला है, यानी फॉर्मूला क्या है, pH is equal to negative logarithm of hydrogen ion concentration. अब हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, वो है ten to the power minus seven multiplied by one point one. अब जब हम इसको लॉग वॉग निकाल के अगर कैलकुलेट करते हैं तो इसकी वैल्यू आएगी, करके देख लेना खुद से लॉग निकाल के, ठीक है, तो इसकी वैल्यू आएगी 6.9, यानी जो पीएच है वो 7 से स्लाइटली लेस देन 7 है, यानी कि 7 से थोड़ा सा कम है, ठीक है। तो इस जो सॉल्यूशन है ये इतनी कॉन्सेंट्रेशन का, उसकी पीएच क्या होगी, स्लाइटली लेस देन 7, यानी बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, आ, जो पहला वाला क्वेश्चन है इसमें बताना है डी ग्लूकोज के जलीय विलयन में घुली श्रृंखला, खुली श्रृंखला आकृति की साम्य सांद्रता लगभग क्या होती है। यानी यहाँ पर हमें बताना है डी ग्लूकोज के बारे में। अब बताया है एक्वस सॉल्यूशन। अब ये क्या होता है, यानी कि डी ग्लूकोज जो है जब एक्वस सॉल्यूशन में डिसॉल्व करते हैं इसको, तो ये क्या बनता है, इसमें एक तो कार्बोनिल ग्रुप फॉर्म होगा कंपाउंड, इसके अलावा इसमें जो अल्फा डी ग्लूकोज यानी अल्फा और बीटा आइसोमर इसके जो एनोमर्स हैं वो फॉर्म होते हैं। अभी जो अल्फा बीटा एनोमर्स हैं ये क्या करते हैं, कभी रिंग एनक्लोजिंग होगी, कभी ओपनिंग होगी, ये होता रहता है, यानी प्रोसेस चलती रहती है। एक तरह से इसको क्या बोलेंगे, रोटेशन बोलेंगे, म्यूटा रोटेशन बोलेंगे। कभी एनोमर फॉर्म हो रहा है अल्फा वाला, कभी बीटा वाला, इस तरह से होता रहता है जब इसे वाटर में डिसॉल्व करते रहे करते हैं तो इसको बोलते हैं म्यूटा रोटेशन। अब यहाँ पर क्या होता है, जब भी वाटर में डिसॉल्व करने के बाद में या एक्वा सॉल्यूशन में ये क्या होता है, इसमें क्या होता है थर्टी लगभग थर्टी सिक्स परसेंट जो फॉर्म होता है वो होता है alpha D glucose, sixty four percent form होता है लगभग sixty four beta D glucose. And इसके अलावा जो ओपन चेन जो एल्डिहाइडिक फॉर्म बनती है ग्लूकोज की, वो फॉर्म होती है पॉइंट जीरो टू परसेंट। तो इसको याद रखना है इस डाटा को। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। जनरली ऐसे ही याद करने वाला क्वेश्चन है ये। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, इसमें बताना है on the basis of ionic size which of the salt given below will have a maximum solubility in water. यानी हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, यानी आयनी आकार दिया गया है यहाँ पर, आयनी आकारों के आधार पर नीचे दिए गए लवणों के किसकी लवणों में किसकी जल में घुलनशीलता अधिकतम होगी।
ठीक है, ये हमें बतानी है। अब यहाँ पर एक चीज नोटिस करनी है, हाइड्रोक्साइड ठीक है वाटर में सॉल्युबल होगा, ये भी वाटर में सॉल्युबल होगा, लेकिन जो कार्बोनेट्स होते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल के, वो वाटर में क्या होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं। तो ये दोनों तो क्या हो गए, इनसॉल्युबल हो गए, क्या, कार्बोनेट्स। तो ये तो वैसे ही कट गए दोनों ऑप्शंस कार्बोनेट वाले, तो तो कार्बोनेट वालों को तो देखना नहीं। अब बचा है ये मैग्नीशियम वाला हाइड्रोक्साइड एंड बेरियम वाला हाइड्रोक्साइड। अब ये क्या होता है, जो सॉल्युबिलिटी है हाइड्रोक्साइड की, जैसे कि ग्रुप में ऊपर से नीचे जाते हैं तो एटॉमिक साइज जो है वो इंक्रीज करता है, तो जैसे जैसे एटॉमिक साइज इंक्रीज करेगा वैसे वैसे इनकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करेगी, बेसिसिटी भी इंक्रीज करती है, ये तो आपको पता ही है। तो ऊपर से नीचे जा रहे हैं, यानी कि जो बेरियम है यानी इसका साइज आप देख सकते हो ज्यादा है मैग्नीशियम से, तो इसकी जो सॉल्युबिलिटी है वो ज्यादा होगी on the basis of ionic size. ठीक है, वही हमें बताना था कि मैक्सिमम, मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी किसकी होगी वाटर में, तो वो होगी इस बी वाले की। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर हमें बताना है क्या डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हमें बताना है कितना होगा। वॉन्ट हॉफ फैक्टर दिया हुआ है HCN के लिए कितना, 1.00002, ठीक है, यानी यहाँ पर दी हुई है किसकी वैल्यू, आई की वैल्यू दी हुई है 1.00002, ठीक है, और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है अल्फा यानी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। अब वॉन्ट have factor के लिए यानी यहाँ पर जो इसके लिए फॉर्मूला होता है वो होता है alpha is equal to I minus one upon N minus one. N minus one यानी कि नंबर ऑफ आयंस कितने फॉर्म हो रहे हैं। जैसे HCN है तो HCN के कितने फॉर्म होंगे, H plus plus C N minus, यानी दो आयन फॉर्म हो रहे हैं, तो N की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर 2 हो गई। अब I की वैल्यू दी हुई है, गिवन है, कितनी है 1.00002 एंड N की वैल्यू है 2 माइनस वन, यानी ये हो गया 1.00002, इतना ही हो जाएगा। यानी अल्फा कितना हो जाएगा, एन माइनस वन, एन कितना है two, I minus one, sorry यहाँ पर माइनस वन हो गया, ठीक है, टू माइनस वन यानी कि ये वन में से वन गया तो ये बचा point zero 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 two divided by one. ये किसकी वैल्यू आ गई, ये आ गई अल्फा की वैल्यू, ठीक है। अब ये हमें निकालना है परसेंटेज में, परसेंटेज में कितना हो जाएगा, यानी अल्फा को मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन परसेंटेज कितना हो जाएगा, point zero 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 two multiplied by hundred, तो दो जीरो तो कम हो जाएँगे यहाँ से, तो two multiplied by minus three इसकी वैल्यू आ जाएगी, यानी कि बी इसका आंसर हो गया, ठीक है। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर हमें बताना है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, हिंदी में क्या बोलेंगे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को, आ, कौन सा है क्वेश्चन नंबर 89, 89, यानी हमें बताना है कि मात्राश्रित गुणधर्म है।
इनमें से कौन सा है? एक्सटेंसिव का मतलब होता है कि जो प्रॉपर्टी यानी कि किस पर अमाउंट पर निर्भर करती है, यानी कि सब किसी भी सब्सटेंस के अमाउंट पर निर्भर करे, वो प्रॉपर्टी कहलाती है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। यानी जैसे हम ले रहे हैं, आ, जैसे हमने ले ली किसी भी सब्सटेंस की, यहाँ पर एंथैल्पी हो गई, या फिर एंथैल्पी मास भी हम पूरे का निकालते हैं, ठीक है, तो वो अमाउंट पर निर्भर कर रही एंथैल्पी, यानी कि अगर हम किसी चीज को गर्म कर रहे हैं हीट, तो वहाँ पर भी मतलब कि वो अमाउंट के सब्सटेंस पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो विस्कोसिटी है, हम विस्कोसिटी पूरे सब्सटेंस, यानी मान लो हमारे पास में कोई एक लीटर सब्सटेंस है और हमें उसकी विस्कोसिटी निकालनी है, तो हम थोड़े से भी निकाल सकते हैं, जरूरत नहीं है पूरे की, मतलब विस्कोसिटी के लिए। तो विस्कोसिटी होल में उतनी ही होगी, जैसे शहद है तो उसकी विस्कोसिटी चाहे एक लीटर शहद हो, चाहे उसमें से हम थोड़ा सा निकालें, विस्कोसिटी सेम ही रहेगी, यानी कि उसके अमाउंट पर डिपेंड नहीं कर रही। ऐसी यहाँ पर क्या है, कॉन्सेंट्रेशन है, कॉन्सेंट्रेशन भी हम किस तरह से निकालते हैं, नॉर्मेलिटी, मोलैरिटी, इस टाइप में निकालते हैं। डेंसिटी है, डेंसिटी भी वाटर की जितनी वन एम एल की है उतनी ही एक लीटर की भी रहेगी, ठीक है। तो ये डेंसिटी, कॉन्सेंट्रेशन, विस्कोसिटी, ये सारी क्या है, ये तो तीनों हैं इंटेंसिव, यानी कि डिपेंड नहीं करती हैं, इंडिपेंडेंट होती हैं अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पर। लेकिन एंथैल्पी क्या है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, ये डिपेंड करती है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पर। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें सरफेस, सरफेस टेंशन दी हुई है लिक्विड की रफली x degree centigrade above the critical temperature, the value of x is, यानी क्रिटिकल टेम्परेचर से ऊपर जाने पर जो भी सरफेस टेंशन है वो वैनिश हो जाती है, ठीक है। तो लगभग क्रिटिकल टेम्परेचर भी क्या है, टेम्परेचर पर भी क्या है, जो सरफेस टेंशन है उससे अबव जाने पर वैनिश हो जाती है। तो लगभग कितने टेम्परेचर पर वैनिश हो जाती है, तो अराउंड सिक्स डिग्री अबव जाने पर ही जो सरफेस टेंशन है वो खत्म हो जाती है, वैनिश हो जाती है कंप्लीटली। तो इसका आंसर होगा सी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर हीट ऑफ फॉर्मेशन यानी कि enthalpy of formation of SO2 दी हुई है, ठीक है। ये दी हुई है S plus O two, यानी कि ये दी हुई है लगभग कितनी, minus two ninety seven point five kilo joule per mole delta H, ठीक है। हमें निकालनी है इसके डिकम्पोजिशन की कितनी होगी, क्या हीट एनर्जी, ये भी गैस है तो इसके डिकम्पोजिशन के लिए जो हीट एनर्जी होगी वो विल बी इक्वल टू होगी कितने, यानी कि जो एंथैल्पी है ये माइनस में है, डिकम्पोजिशन की निकालनी है तो ये प्लस में हो जाएगी, ठीक है। तो ये इक्वल टू हो जाएगी कितना, प्लस में हो जाएगी 297.5 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आएगी जब इसको डिवाइड करेंगे टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन और टू सेवन जा फोर्टीन, ये वन फोर्टी एट प्लस में सेवन फाइव, यानी ए इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ है कि एक catalyst increases the rate of a chemical reaction. Hindi में क्या बोल सकते हैं? उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया की गति को बढ़ाता है। अब जो कैटलिस्ट का काम आपको पता है, खुद रिएक्शन में क्या हो जाता है, रिसाइकल मतलब यूज नहीं होता, यूज होकर फिर से क्या हो जाता है, रिसाइकिल हो जाता है। दूसरा, रिएक्शन के रेट को बढ़ा देता है, कैसे? जो है एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके, यानी एक्टिवेशन एनर्जी को ये क्या कर देता है, कम कर देगा, कर देता है, पाथ को रिएक्शन के इजी कर देता है। कौन? कैटलिस्ट। तो कैटलिस्ट क्या करता है, यानी कि मान लो एक्टिवेशन एनर्जी किसी रिएक्शन की ये है, प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, तो ये क्या करेगा, इसकी एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देगा, जिससे रिएक्शन जो है वो क्या हो जाएगी, इजीली हो जाएगी। इसको कम कर देता है कौन, ये है विद कैटलिस्ट और ये है विदाउट कैटलिस्ट। तो एक्टिवेशन एनर्जी को जो कैटलिस्ट है वो क्या कर देता है, कम कर देता है, तो यानी कि डिक्रीजेस द एक्टिवेशन एनर्जी, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब किसी मिक्सचर को आ, किसका मिक्सचर है, वेपर्स ऑफ एसिटिक एसिड है और फॉर्मिक एसिड है, यानी कि C H three C O H है acetic acid and formic acid हो गया एच सी ओ एच। इसको हीट कर रहे हैं मैग्नीज मैग्नस ऑक्साइड यानी एम एन ओ के साथ में अराउंड 300 डिग्री सेल्सियस पर, तो क्या फॉर्म होता है, तो फॉर्म होता है C H three C H O acetaldehyde, carbon dioxide निकलती है एंड वाटर निकलता है। तो क्या फॉर्म होता है, एसिटल्डिहाइड फॉर्म होता है, यानी सी जो हो गया C H three C H O is formed is the correct answer of this question. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।